नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका की अपनी सफल यात्रा के बाद शनिवार को नई दिल्ली लौट आए और हवाई अड्डे पर उनका भाजपा कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने संक्षिप्त संबोधन भी किया और अपनी अमेरिका यात्रा के दौरान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और दो दर्जन से अधिक राष्ट्राध्यक्षों के साथ द्विपक्षीय बातचीत का हवाला दिया। संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रधानमंत्री मोदी ने न तो पाकिस्तान का जिक्र किया था और न ही कश्मीर का जिक्र करना मुनासिब समझा। वैश्विक मुद्दों पर उन्होंने अपना ध्यान फोकस किया था और भाषण के अंत में पूरी दुनिया को केवल ये संदेश दिया था कि आतंकवाद की समस्या पर अगर दुनिया बंटी रहती है और इस खतरे की अनदेखी करती है तो ये किसी के लिए भी हितकर नहीं होगा। लेकिन जब वो शनिवार को दिल्ली पहुँचे तो लोगों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने अपने ही अंदाज में पाकिस्तान को तीन साल पहले हुई एक घटना का स्मरण जरूर करा दिया। उन्होंने 28 सितंबर 2016 की रात की उस घटना का जिक्र किया जब वो पूरी रात सो नहीं पाए थे, क्योंकि उड़ी की घटना के बाद भारतीय सेना ने पाक अधिकृत कश्मीर में सर्जिकल स्ट्राइक की थी और वहाँ जो आतंकवादियों के लॉन्चिंग पैड थे उनको ध्वस्त करते हुए करीब 40 आतंकवादियों को ख़त्म कर दिया था। प्रधानमंत्री मोदी ने उस घटना का जो 28 सितंबर की रात को हुई थी जिक्र करके एक तरीके से पाकिस्तान और उसके प्रधानमंत्री इमरान खान को स्मरण कराया है और एक तरीके से इनडायरेक्ट वे में ये चेतावनी भी दी है कि यदि पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है तो भारत के पास हमेशा सर्जिकल स्ट्राइक और बालाकोट में की गई एयर स्ट्राइक जैसे विकल्प एकदम खुले हुए हैं। और आपको याद होगा जब अमेरिका में साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी और पत्रकारों ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से पूछा कि सीमा पार से लगातार घुसपैठ हो रही है, आतंकवाद से भारत त्रस्त है, ऐसे में उन्होंने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान से क्या बात की है और उन्हें क्या हिदायत दी है। तब ट्रंप ने मोदी की तरफ देखते हुए कहा था कि मुझे पूरा भरोसा है कि प्रधानमंत्री मोदी आतंकवाद से निपट लेंगे, उनकी काबिलियत पर मुझे कोई संदेह नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी ने भी इशारों इशारों में बड़बोले पाकिस्तान और उसके प्रधानमंत्री को ये संदेश ज़रूर दे दिया है कि वो खाम ख्याली में ना रहे, सपनों की दुनिया में ना रहे और किसी भी तरह की धमकियां देने की कोशिश ना करे। भारत उसे कहीं भी कभी भी पुख्ता जवाब देने में पूरी तरीके से सक्षम है। और जिस दिन प्रधानमंत्री नई दिल्ली लौटे, उसी दिन भारत के विदेश विभाग ने चीन को चेतावनी दी कि वो भारत के अंदरूनी मामलों में दखल देने की गुस्ताखी ना करें। आपको स्मरण होगा, इमरान खान के बाद चीन के विदेश मंत्री ने भी संयुक्त राष्ट्र महासभा में भाषण देते हुए कश्मीर पर बयानबाजी की थी और ये कहा था कि जो यूएन चार्टर है, जो सुरक्षा परिषद का प्रस्ताव है, उसके अकॉर्डिंग कश्मीर का हल निकाला जाना चाहिए। विदेश विभाग के प्रवक्ता रवीश कुमार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन को सी पैक की याद दिलाते हुए ये कहा कि उसे भारत की एकता, अखंडता और संप्रभुता का ख्याल रखना चाहिए। चीन को भारत के अंदरूनी मामलों में दखल देने का या उस पर बयानबाजी करने का कोई हक नहीं है। भारत को इस बात की आशंका थी कि चीन एकमात्र ऐसा देश होगा जो संयुक्त राष्ट्र महासभा में पाकिस्तान का साथ देते हुए कश्मीर का राग अलाप सकता है, और उसने वही किया। और यही वजह है कि भारत को चीन को उसकी हदें बताने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी और उसे ये समझाना पड़ा कि पाक अधिकृत कश्मीर से ग्वादर तक जो वो सी पैक बना रहा है वो भी भारत की संप्रभुता को एक तरीके का चैलेंज है और चीन को इस तरह की हरकतों से बाज आना चाहिए और कश्मीर के ज़रिए भारत पर निशाना साधने से बचना चाहिए। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल, इसकी सामग्री पसंद आ रही है तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो शेयर करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें और साथ में लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।